दोस्तों, तीन चोर में से एक को अंधे आदमी ने मार दिया और अब उसकी लाश को ठिकाने लगाने में लगा है, लेकिन बाकी के दो चोर अभी भी घर में छुपे होते हैं और अपनी जान बचाने के लिए इस घर से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ रहे होते हैं। अंधे आदमी को पता चल जाता है कि यहाँ पर और भी चोर हैं जिन्होंने इसके लाखों रुपए भी चुरा लिए हैं। ये दोनों चोर अपनी जान बचाने के लिए बेसमेंट में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर इन्हें ये लड़की मिलती है जिसे बूढ़े अंधे आदमी ने कई सालों से कैद कर रखा है, क्योंकि इस लड़की ने अंधे आदमी की बेटी को मारा था, जिसका बदला अब वो लड़की से ले रहा था। फिर चोर जल्दी से लड़की को खोलते हैं और अपने साथ में ले जाते हैं, लेकिन जैसे ही बेसमेंट का गेट खोलते हैं, सामने बूढ़ा अंधा आदमी गोली चलाते हुए आता है और गोली लगते ही लड़की मर जाती है, जिससे अंधा आदमी दुखी होकर रोता है और अब उसे काफी गुस्सा आ जाता है। तो इनका यहाँ से निकलने का इकलौता रास्ता भी बंद कर देता है और साथ ही घर की लाइट भी बंद कर देता है, जिससे चोरों को कुछ भी दिखाई नहीं देता। पर इस लाइट बंदी का असर अंधे आदमी पर नहीं होता, क्योंकि वो इस घर का चप्पा चप्पा जानता है और फिर वो चोरों का शिकार करने लगता है।